नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है target classes with Harish sir में। इस वीडियो में हम बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से संबंधित कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो आगामी CTET की परीक्षा के लिए बहुत उपयोगी होंगे। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सी संज्ञानात्मक क्रिया क्रिया दी गई सूचना के विश्लेषण के लिए प्रयोग में लाई जाती है? तो ये कौन सी क्रिया प्रयोग में लाई जाती है ये आप लोग को बताना है। वर्णन करना, पहचान करना, अंतर करना या वर्गीकृत करना। तो कौन सी संज्ञान संज्ञानात्मक क्रिया दी गई सूचना के विश्लेषण, यानी कोई सूचना उसका विश्लेषण करने के लिए यूज में लाई जाती है, तो ये लाया जाता है अंतर करना। सी ऑप्शन राइट होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षार्थी जो पहले सीख चुके हैं उसकी पुनरावृत्ति और प्रत्यास्मरण से में शिक्षार्थियों की मदद करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि पूर्व पाठों को दोहराने का यह प्रभावी तरीका है। यह शिक्षार्थी की स्मृति को बढ़ाता है जिससे सीखना सुदृढ़ होता है। सी ऑप्शन दिया, यह किसी भी कक्षा अनुदेशन के लिए एक सुविधाजनक शुरुआत है। नई जानकारी को पूर्व जानकारी से जोड़ना सीखने को समृद्ध बनाता है। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा ये बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा नई जानकारी को पूर्व जानकारी से जोड़ना सीखने को क्या बनाता है, समृद्ध बनाता है। यानी शिक्षार्थी जो पहले सीख चुके हैं उसकी पुनरावृत्ति और प्रत्यास्मरण में शिक्षार्थियों की मदद क्या करता है, यानी कौन सा सबसे महत्वपूर्ण कारक है, नई जानकारी को पूर्व जानकारी से जोड़ना। यानी अगर किसी बच्चे को हम जोड़ बताने जा रहे हैं तो उसको गिनतियों का ज्ञान होना चाहिए। जैसे दो में एक प्लस करना है तो एक, उसके बाद दो उसमें प्लस करना है तो दो, तीन, इस तरीके से उसको ज्ञान होना चाहिए पूर्व, जिससे नई जानकारी उसको आसानी से दी जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस कथन को सीखने के लक्षण के रूप में नहीं माना जा सकता है? व्यवहार का अध्ययन सीखना, अन अधिगम भी सीखने का एक हिस्सा है, और सीखना एक प्रक्रिया है जो व्यवहार में मध्यस्थता करती है। और डी ऑप्शन दिया है सीखना कुछ ऐसी चीज है जो कुछ अनुभवों के परिणाम स्वरूप घटित होती है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी व्यवहार का अध्ययन सीखना है। तो इसका एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं, किस कथन को सीखने के लक्षण के रूप में नहीं माना जा सकता है? ये ध्यान रखिएगा, नहीं माना जा सकता है लिखा हुआ है, तो यहाँ पे क्या होगा, व्यवहार के अध्ययन सीखने के रूप में नहीं माना जा सकता है, जबकि अन अधिगम भी सीखने का एक हिस्सा है। सीखना एक प्रक्रिया है जो व्यवहार में मध्यस्थता करती है, ये भी एक लक्षण है। और सीखना कुछ ऐसी चीज है जो कुछ अनुभवों के परिणाम स्वरूप घटित होती है। तो यानी राइट आंसर होगा option number A. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, सिद्धांत के रूप में रचनावाद क्या है? सूचनाओं को याद करने और पुनः स्मरण द्वारा जांच करने पर बल देता है, शिक्षक की प्रभुत्वशाली भूमिका पर बल देता है, अनुकरण की भूमिका पर केंद्रित है, या दुनिया के बारे में अपना दृष्टिकोण निर्मित करने में शिक्षार्थी की भूमिका पर बल देता है। तो सिद्धांत के रूप में रचनावाद क्या है? तो जिसमें जो राइट आंसर होगा वही बताना है। तो ये दुनिया के बारे में अपना दृष्टिकोण निर्मित करने में शिक्षार्थी के की भूमिका पर बल देता है। यानी रचनावाद का सिद्धांत क्या होता है? शिक्षार्थियों को दुनिया के बारे में सोच विचार कर अपना दृष्टिकोण निर्मित करने की भूमिका पर बल देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा समझ के लिए शिक्षण को प्रदर्शित नहीं करता है? समानता और अंतर देखने और सादृश्यता स्थापित करने के लिए विद्यार्थी की सहायता करना, विद्यार्थी को एकांकी तथ्यों और प्रतिक्रियाओं को याद करने के योग्य बनाना, परिघटना या अवधारण को अपने शब्दों में अभिव्यक्त करने के लिए विद्यार्थी को कहना, नियम कैसे काम करता है इस पे इसे स्पष्ट करने हेतु उदाहरण उपलब्ध कराने के लिए विद्यार्थी को पढ़ाना। तो ये क्वेश्चन दिया हुआ है, कौन सा समझ के लिए शिक्षण को प्रदर्शित नहीं करता है? तो एनसीएफ क्या करता है? विद्यार्थियों को याद करने पे जोर नहीं देना है। तो यानी राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। बाकी सारे जो हैं शिक्षण को प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विशेष रूप से प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों की सीखने संबंधी समस्याओं को संबोधित करने का सबसे बेहतर तरीका कौन सा है, ये बताना है। तो महंगी और चमकदार सहायक सामग्री का प्रयोग करना, सरल और रोचक पाठ्यपुस्तकों को प्रयोग करना, कहानी कथन पद्धति का प्रयोग करना, या क्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना। तो विशेष रूप से प्राथमिक स्तर के विद्यार्थियों के सीखने संबंधी समस्याओं को संबोधित करने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? तो सबसे अच्छा तरीका है क्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना। यानी प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों के सीखने संबंधित समस्याओं को संबोधित करने का सबसे बेहतर तरीका है कि अगर किसी शिक्षार्थी यानी कोई विद्यार्थी को कुछ समझाना है तो उसके लिए एक नहीं बल्कि उसकी क्षमता के अनुसार उसे विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना चाहिए, ताकि प्राथमिक स्तर के छात्र को पूर्ण रूप से समझ सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में निम्न में से किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानना चाहिए? जो प्राथमिक स्तर पर शिक्षक होता है तो उसकी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या होनी चाहिए? उसमें धैर्य और दृढ़ता होनी चाहिए, शिक्षण पद्धतियों और विशेष विषयों के ज्ञान में दक्षता होनी चाहिए, अतिमानक भाषा में पढ़ाने में दक्षता होनी चाहिए, या पढ़ाने की उत्सुकता होनी चाहिए। तो शिक्षक में कौन से सबसे महत्वपूर्ण विशेषता होनी चाहिए? उसमें धैर्य और दृढ़ता होनी चाहिए। यानी बच्चे को अगर एक बार में नहीं समझ में आता तो उसको दो बार में समझाए, तीन बार में समझाए, यानी फिर अपना टीचिंग मेथड चेंज कर से करके बच्चे को समझाए, यानी कि उसके अंदर धैर्य और दृढ़ता का गुण होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक शिक्षक अपने लोकतांत्रिक स्वभाव के कारण विद्यार्थी को पूरी कक्षा में कहीं भी बैठने की अनुमति देता है। शिक्षार्थी एक साथ बैठते हैं और चर्चा करते हैं या सामूहिक पठन करते हैं, कुछ चुपचाप बैठकर अपने आप पढ़ते हैं। एक अभिभावक को यह पसंद नहीं आता। इस स्थिति से निपटने का निम्न में से कौन सा तरीका सबसे बेहतर हो सकता है? तो इसमें से सबसे अच्छा तरीका कौन सा होगा? अभिभावकों को प्रधानाचार्य से अनुरोध करना चाहिए कि, कि वे उनके बच्चे का अनुभाग बदल दें। अभिभावकों को शिक्षक पर विश्वास व्यक्त करना चाहिए और शिक्षक के साथ समस्या पर चर्चा करनी चाहिए। अभिभावकों को उस विद्यालय से अपने बच्चे को निकाल लेना चाहिए। या डी ऑप्शन दिया हुआ है, अभिभावकों को प्रधानाचार्य से शिक्षक की शिकायत करनी चाहिए। तो इसका राइट आंसर होगा अभिभावकों को शिक्षक पर विश्वास व्यक्त करना चाहिए और शिक्षक के साथ समस्या पर चर्चा करनी चाहिए। अगर कोई समस्या है तो अभिभावक को शिक्षक पर विश्वास व्यक्त करना चाहिए और शिक्षक के साथ उस समस्या का समाधान करने के लिए चर्चा करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक शिक्षक अपने शिक्षण में दृश्य श्रव्य सामग्रियों और शारीरिक गतिविधियों का प्रयोग करती है क्योंकि वे शिक्षक को आराम देते हैं, के प्रभावी आकलन को सुगम बनाते हैं, वे शिक्षार्थियों को वैविध्य उपलब्ध कराते हैं या इनमें अधिकतम इंद्रियों का उपयोग सीखने को संवर्धित करता है। तो यानी एक शिक्षक में अपने शिक्षण में दृश्य श्रव्य सामग्रियों और शारीरिक गतिविधियों का प्रयोग करती है क्योंकि यानी दृश्य श्रव्य सामग्री और शारीरिक गतिविधि का अगर प्रयोग किया जाता है तो इससे क्या होता है, इनमें अधिकतम इंद्रियों का उपयोग सीखने को संवर्धित करता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं एंड लास्ट क्वेश्चन आज का।
एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों के अनेक तरह की सामूहिक गतिविधियों में व्यस्त रखती है, यानी कोई शिक्षिका है वो अपने विद्यार्थियों या शिक्षार्थियों को सामूहिक गतिविधियों में व्यस्त रखती है, जैसे समूह चर्चा, समूह परियोजनाएं, भूमिका निर्वाह आदि। यह सीखने के किस आयाम को उजागर करता है? सामाजिक गतिविधि के रूप में अधिगम, मनोरंजन द्वारा अधिगम, भाषा निर्देशित अधिगम, प्रतियोगिता आधारित अधिगम। तो ये किसको प्रदर्शित करता है? ये प्रदर्शित करता है सामाजिक गतिविधि के रूप में अधिगम। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ये थे आज के 10 अति महत्वपूर्ण प्रश्न। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें और साथ में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। नए वीडियो में मिलते हैं नए क्वेश्चन के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।